कि हम लोग आज माननीय अनुप्रिया दीदी जी के कार्यालय पर अपने हक अधिकार और नियुक्ति की मांग को लेकर।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का inkhabar पर। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में शामिल आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने मंगलवार को Lucknow में प्राविधिक शिक्षा मंत्री आशीष पटेल के आवास का घेराव किया। अभ्यर्थी हाईकोर्ट Lucknow के डबल बेंच से दिए गए फैसले का पालन किए जाने की मांग को लेकर आशीष पटेल के घर के सामने धरने पर बैठे हैं। बड़ी संख्या में पहुँचे अभ्यर्थी यहाँ जोरदार नारेबाजी कर रहे हैं। मौके पर भारी पुलिस बल तैनात है। इस दौरान एक महिला अभ्यर्थी की भी तबीयत बिगड़ गई। वहीं अभ्यर्थियों का कहना है कि हाईकोर्ट का जो फैसला आया है, सरकार उसे जल्द से जल्द लागू करे और आरक्षित वर्ग अभ्यर्थियों को न्याय देते हुए उनकी नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त करे। उससे पहले दागी अधिकारियों को तत्काल हटाकर नए अधिकारी नियुक्त करें, जिससे भर्ती प्रक्रिया पारदर्शी रूप से पूरी की जा सके। वहीं धरना प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल ने बताया कि वर्ष 2018 में यह भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी। जब इसका परिणाम आया तो इसमें व्यापक स्तर पर आरक्षित वर्ग के अधिकारियों के साथ अन्याय किया गया और उन्हें नौकरी देने से वंचित कर दिया गया। एक लंबे आंदोलन और न्यायिक प्रक्रिया से गुजरने के बाद बीते 13 अगस्त 2024 को Lucknow हाईकोर्ट के डबल बेंच ने हम आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के हित में फैसला सुनाया और नियमों का पालन करते हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिए जाने का आदेश दिया है। लेकिन सरकार इस प्रकरण में हेला हवाली कर रही है। हम चाहते हैं कि सरकार जल्द से इस प्रकरण का समाधान करे और एक शेड्यूल जारी करे और बताए कि हम पीड़ितों की नियुक्ति कब की जा रही है। वहीं आगे अभ्यर्थियों ने कहा है कि कोर्ट ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मूल चयन सूची रद्द करते हुए सरकार को तीन महीने के अंदर आरक्षण नियमों का पालन करते हुए नई सूची जारी करने का आदेश दिया है, लेकिन सरकार ने अभी तक कोई काम शुरू नहीं किया है, केवल एक मीटिंग की है। वहीं अभ्यर्थियों के लगातार प्रदर्शन का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। उसी में से एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ जिस पर लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी। उसमें खास बात यह रही कि भारी पुलिस बल तैनात होते हुए पुलिस लगातार अभ्यर्थियों को वहां से हटाने का प्रयास कर रही थी। उसी दौरान एक सिपाही ने शिक्षक के अभ्यर्थी पर लाठी चला दी। ये देखते ही एक दरोगा जी ने सिपाही का गर्दन पकड़ा और साइड लेते गए। इसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो गया। खैर, इस पूरे खबर पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा।